नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज से एक नया सीरीज जो रिवीजन कोर्स का होगा। आधुनिक भारत हमने कंप्लीट करवा दिया, प्राचीन भी कंप्लीट करवा दिया, मध्यकालीन भी कंप्लीट करवा दिया। अब रिवीजन कोर्स होगा, इसमें करना आपको कुछ भी नहीं है, सिर्फ कंटिन्यूटी के साथ सुनना है। जहां जहां जिस जिस बातों को मैं बोलूंगा यहां पे कंसंट्रेट करके रहना है, क्योंकि यहीं पे आयोग क्वेश्चन देगा और इस ऑप्शन को डाल के आपको फंसाने की कोशिश करेगा। आप वहां पे पूरी तरीके से एकदम कंसंट्रेट होकर सुनिएगा। जब इस वीडियो को स्टार्ट आप कर दिए हैं तो तब तक आप इसको नहीं रोकिएगा जब तक ये समाप्त ना हो जाए, फिर चाहे आप रात में देखिए या दिन में देखिए, क्योंकि ये आपकी जिंदगी का सवाल है। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर आप हमारी संस्था से आप जुड़ना चाहते हैं तो एक बेस्ट और बेटर ऑप्शन है sure success civil services classes. कल से ऑडिटर का डेमो क्लासेस स्टार्ट हो रहा है और कल जो रहेगा ऑप्शनल, जिनका ज्योग्राफी सॉरी इकोनॉमी रहेगा, वो आके यहां पे डेमो कर सकते हैं 3 बजे शाम में। नंबर जो है nine double three four seven one zero one four eight. इसके साथ साथ में हमारी संस्था में फाउंडेशन बैच स्टार्ट है, History ऑप्शनल की क्लासेस स्टार्ट है, न्यू बैच स्टार्ट है, आप चाहें तो यहां जुड़ सकते हैं। साथ साथ में 67th को लेके जो मेंस है वो भी स्टार्ट है, अगर आप जुड़ना चाहें तो इसी नंबर पे आप कॉल करके या फिर व्हाट्सएप करके संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, समय ना गवाते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन। सबसे पहला जो है थोड़ा बड़ा कर देता हूं जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। बस ध्यान से देखना है और बताते जाना आपका कितना सही हो रहा, हो रहा भी सही या नहीं हो रहा। वास्को डी गामा कालीकट तट पर पहुंचा था, आपको पता है चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में सबसे पहले जो है वास्को डी गामा ने ही कालीकट पे पहुंचा था। जब ये यूरोप से चल, पुर्तगाल से चला था, पुर्तगाल से चलने के बाद आशा अंतरिप यानी केप ऑफ गुड होप्स के पास, जो कि दक्षिण अफ्रीका के सबसे दक्षिणतम बिंदु है, वहां पे अब्दुल मजीद से मुलाकात होती है और अब्दुल मजीद ही इसको जमोरिन से कालीकट के पास में जाके पहुंचाता है, मिलवाता है चौदह सौ अट्ठानवे में। ध्यान से सुनते जाइएगा बात को। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय जो था भारत में वो कौन था? अल्मीडा था। और अल्मीडा का बस एक काम था जो सबसे इंपॉर्टेंट था, वो था ब्लू वाटर पॉलिसी। एकदम ध्यान से सुनते जाना। वास्को डी गामा का कालीकट में स्वागत किया गया था, वो ज़ेमोरिन ने किया था। सही सुरेमित को थोड़ा सा मिला लीजिए, आपको अभी बता देते हैं ताकि कभी वास्को डी गामा ये तो याद ही रहेगा पुर्तगाल, कोलंबस आपको पता ही रहेगा स्पेन, कैप्टन कुक ये कहां रहेगा ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन में, और तस्मान जो रहेगा वो हॉलैंड की खोज किया था। ये सब खोज है, ये सब देश की खोज किए हैं, ध्यान रखिएगा। कैप्टन कुक ये कहां के हैं? तो ब्रिटेन के, ध्यान रखिएगा। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक जो संस्थापक था वो अल्बुकर था। कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है और पूछा भी जाता, वास्तविक संस्थापक जो है पुर्तगालियों का वो कौन है? तो अल्बुकर है। ये वही अल्बुकर है जिसके टाइम में 1510 के टाइम में आदिल शाह से गोवा को छीन लिया गया था। ये यही वही वो अल्बुकर है जिसने सती प्रथा को बंद किया था, समाप्त नहीं किया था, बंद करवाया था। ये यही अल्बुकर है जब भारतीयों को भी पुर्तगाली सेना में भर्ती करवाया गया था। पुर्तगालियों ने भारत में प्रथम दुर्ग का निर्माण जो करवाया था वो कहां पे करवाया था? तो कोचीन में करवाया था, ध्यान रखिएगा। मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत में व्यापार संबंधित स्थापित करने वाले जो थे वो कौन थे? ये पुर्तगाली थे, क्योंकि चौदह सौ अंठानवे में ही ये आ गए थे। जबकि आधुनिक भारत का जो शुरुआत होता है, टाइमिंग शुरू होता है, अगर देखा जाए तो 1707 से शुरू होता है, जब औरंगजेब की मृत्यु होती है तब। नेक्स्ट जो है थोड़ा और चलते हैं। बंगाल की बांदेल, चिंशुड़ा, हुगली और श्रीरामपुर फैक्ट्री में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी वो कौन था? तो हुगली था। ध्यान रखिएगा, हुगली भी कहां है? तो बंगाल में ये। आइए, हाँ, नेक्स्ट है पांडिचेरी के संदर्भ में सही कथन है। पांडिचेरी पर कब्जा करने वाला पहला यूरोपीय शक्ति जो था वो पुर्तगाली था। पुर्तगाली सबसे पहले पांडिचेरी पे कब्जा किया था। अगर कहा जाए कब्जा थोड़ा सा मतलब और फीलिंग होता, कहा जाए तो पुर्तगाली ही ने पांडिचेरी को सबसे ज्यादा डेवलप किया था। पांडिचेरी को बनाने का जो अस्तित्व था, जो निर्माण करवाया था, वो किसने करवाया था? तो ध्यान रखिएगा पांडिचेरी। हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डा बनाया था, पुर्तगालियों ने ही बनाया था। कोलकाता का संस्थापक जॉब चार्नोक, एकदम ध्यान रखिएगा, जॉब चार्नोक, कोलकाता जॉब। भारत में यूरोपीय शक्तियों का प्रवेश के संदर्भ में सही कथन। अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में पतला पड़ता है, वहां पे अस्थायी रूप से, ध्यान रखिएगा, ये भी ध्यान से सुन लीजिएगा, अस्थायी नहीं है, अस्थायी सूरत से हो रहा, अस्थायी रूप से मछलीपट्टनम में लगाया। और पूर्वी भारत में अंग्रेजी कंपनी ने 1633 ईस्वी में उड़ीसा में सबसे पहला कारखाना लगाया। डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसी 1746 में मद्रास पे क्या किया था? कब्जा कर लिया था, डुप्ले के नेतृत्व में जो फ्रांसीसी था। भारत के साथ व्यापार कर के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी आरंभ करने वाले लोग थे, वो जो था वो डच था, ध्यान रखिएगा डच। नेक्स्ट है सही कथन, डचों ने पुर्तगालियों को पराजित किया और आधुनिक कोचीन में उन्होंने फोर्ट विलियम का निर्माण करवाया। ये डच ही थे जिन्होंने पुर्तगालियों को पराजित किए थे और कोचीन में जो है फोर्ट विलियम का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज था। भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी थी, पहली बात। कंपनी की सेना को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला हुआ था, कंपनी की सेना को वेस्टर्न प्रशिक्षण मिला हुआ था, लेकिन इसके पास, इंडिया के पास परंपरागत थे।
इनके पास आधुनिक हथियार थे, इंडिया के पास परंपरागत थे। भारतीय सैनिकों में राष्ट्रीय भावना का अभाव ही अभाव दिखता था, जिसके फलस्वरूप कोई भी उन्हें अच्छा वेतन देके उनकी सेवा में लगा सकता था, क्योंकि राष्ट्रीयता का यहां अभाव था। ब्रिटिश कंपनियों में से भारत में व्यापार करने का पहला अधिकार पत्र प्राप्त हुआ था और वो कंपनी जो थी, एकदम ध्यान रखिएगा, लिवेंट कंपनी को सबसे पहले, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले जो है लिवेंट कंपनी को ब्रिटिश कंपनियों में से भारत को व्यापार करने का पहला अधिकार दिया गया था। आइए एकदम पार्ट बाय पार्ट खोल के एकदम बेहतरीन तरीके से आपको समझा देंगे, लगेगा एकदम बड़ा शानदार लगेगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का बादशाह कौन था? तो ये अकबर था। जब वहां पे गठन ईस्ट इंडिया कंपनी हो रही थी लंदन में, तो यहां पे जो वाइस, जो गवर्नर था वो कौन था? तो अकबर। ध्यान रखना, वह मुगल सम्राट जिसके शासनकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया था। तो इसका सही आंसर होगा जहांगीर। जो सबसे पहला कंपनी कारखाना जो स्थापित हुआ था इंडिया में, वो जहांगीर के समय में हुआ था। क्लियर है? ये सब छोटी छोटी चीज को याद रखिए, कभी गलत नहीं होगा, सबके सब सही होगा, बस ध्यान से सुनिए। चलिए नेक्स्ट आते हैं। भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री जो स्थापित किया वो कहां पे किया? सूरत में किया था। पहली जो फैक्ट्री हुई थी स्थापित वो कहां पे हुआ था? सूरत, 1613 में। ध्यान रखिएगा 1613। ये हमेशा गलती होता, सूरत तो याद होता लेकिन डेट याद नहीं होता। 1600 तो आपको पता है कि 1600 में आया, 16 में 3 माइनस कर दीजिए तो 16 और 13 बस याद हो गया। ऐसे ही याद रखना होगा आपको। वह अंग्रेज अधिकारी जिसने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था वो था थॉमस वेस्ट, जिसने स्वाली के स्थान पे हराया था। और स्वाली 1612 में, सो से स्वाली, सो से सूरत, यही सोलह सौ, सॉरी, सोलह सौ बारह में जो हराया था, यही के बाद जो है कंपनी अस्थायी रूप से 1613 ईस्वी में सूरत में स्थापित हो गई थी। यूरोपीय कंपनियों में से सूरत में सर्वप्रथम अपना कारखाना स्थापित किया था अंग्रेजों ने। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंबई लिया था, किस पे? पुर्तगालियों से लिया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंबई लिया था। और इसमें क्या था, कैथरीन जो थी, कैथरीन की शादी जेम्स द्वितीय के साथ में हुआ था 1661 में। और 1668 में जब जाने लगा तो फिर बोला कि भाई लेके तो बंबई तुम जा नहीं सकते हो, तो बेहतर है 10 पाउंड पे इसे मुझे दे दो। अंग्रेज ने कहा, ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहा, और बदले में हम आपको 10 पाउंड दे देंगे साल में। और यही कोलिब्रेशन हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जिसे औरंगजेब के द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था, तो चाइल्ड को याद रखिएगा, सर जॉन चाइल्ड मत, बस चाइल्ड याद रखिए।
प्रथम कर्नाटक युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? तो अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसी जहाज का अधिग्रहण कर लेना ही प्रथम कर्नाटक युद्ध का तत्कालिक कारण था। कर्नाटक युद्ध लड़ा गया था अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में कर्नाटक युद्ध लड़ा गया था। तीन कर्नाटक युद्ध हुआ था, ध्यान रखना है। आइए, प्रथम कर्नाटक युद्ध जो हुआ था वो एला सापेल या यहां पे चेपेल है, चेपेल भी सेपेल की संधि के साथ में अंत हो गया था। एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ, पहला जो कर्नाटक युद्ध हुआ है वो एला सपेल की संधि के साथ अंत हो गया। द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो है और निर्णायक रहा, कुछ उसका रिजल्ट नहीं निकला। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो है पेरिस की संधि के साथ अंत हुआ और प्रथम मैसूर युद्ध जो है जिसमें ब्रिटिश की बुरी तरीके से हार हो गई थी। प्रथम यूरोपीय शक्ति जिसमें भूक्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं को झगड़े में भाग लेने की नीति आरंभ की और वो नाम जो था वो फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले का नाम था। नेक्स्ट है, भारत में फ्रांसीसियों ने अपना पहला कारखाना स्थापित किया था। फ्रांसीसियों ने सूरत, फ्रांसीसी और अंग्रेज यही दो हेड थे और दोनों ने जो स्थापना किया वो सूरत में ही कंपनी स्थापना किया, लेकिन अस्थायी रूप से मछलीपट्टनम या मुसोलीपट्टनम भी अंग्रेजों को कहा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। लुई चौदहवां के शासनकाल में ही फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। भारत में फ्रांसीसी कंपनियों के संस्थापक माना जाता कोलबर्ट को माना जाता है। भारत में फ्रांसीसी कंपनियां जो आई उसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ था वो कोलबर्ट का था। बंगाल में डचों द्वारा स्थापित कारखाना जो था वो चिंसूरा में था। बंगाल में चिंसूरा है, वहीं पे था। फ्रांसीसी दक्कन में शक्ति आंदोलन स्थापित करने में असफल रहे क्योंकि अंग्रेजों की फौज जो थी वो शक्तिशाली थी। भारत में यूरोपीय शक्तियों का आगमन का क्रम जो है पहले पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए, फिर फ्रांसीसी आए। सही सुलेमित थोड़ा सा पांडिचेरी फ्रेंच, गोवा पुर्तगीज, ट्रानबेका डेनिश, सदास डच, इनको थोड़ा सा एक दूसरे से थोड़ा सा जोड़ के देखिएगा। ये लोग जो है फ्रेंच जो है पांडिचेरी में फ्रेंच की स्थापना हुई थी, पुर्तगीज जो थे वो गोवा को अपना मतलब सेंटर में रखे हुए थे, डेनिश जो थे वो ट्रानबेकार को रखे हुए थे और डच जो थे सद्रास को रखे हुए थे। नेक्स्ट, यूरोपियों में से स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए थे, वो सही आंसर होगा फ्रांसीसी सबसे अंत में आए थे, सोलह सौ चौसठ में आए थे, है ना। आइए नेक्स्ट है ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब। थोड़ा सा अब यहां पे आ जाते हैं बंगाल के नवाब पे। मुगल सम्राट के द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर मुर्शिद कुली खां। मुगल सम्राट के द्वारा जो नियुक्त किया गया था अंतिम गवर्नर मुर्शिद कुली खां, वह युद्ध जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ कर दिया था, पलासी का युद्ध, जो कि सत्रह सौ सत्तावन में। ध्यान रखिएगा, जितनी बातें जो लिखा हुआ वही नहीं, एक्स्ट्रा भी बातें बोलता हूं, उस पर आपको एकदम बाज की तरह नजर होनी चाहिए और कान पूरा खोल के रखना है। ध्यान रखिएगा, सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव के द्वारा परास्त हुआ था पलासी के युद्ध में। दो नाम है, एक सिराजुद्दौला एक शुजाउद्दौला, दोनों में कंफ्यूजन कभी मत कीजिएगा। सिराजुद्दौला, सिसु याद रखिएगा, सी सु, सी मतलब सिराजुद्दौला जो, जो कहां पे था, पलासी का अगर कहें तो बंगाल का नवाब था, पलासी युद्ध में मारा गया था। और सु मतलब शुजाउद्दौला, ये अवध का नवाब था जो बक्सर के युद्ध में हार गया था अंग्रेजों से। क्लियर हो गया ना, कॉन्सेप्ट क्लियर। भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक था तो Robert Lord sorry Lord Robert Clive. Next question की ओर चलते हैं। अल्बुकर, रॉबर्ट क्लाइव, फ्रांसीसी डुप्ले, लॉर्ड कॉर्नवालिस में से जिसे स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा था, रॉबर्ट क्लाइव। नेक्स्ट है, पलासी के युद्ध मैदान अवस्थित है कहां पे? पलासी का युद्ध का मैदान तो पश्चिम बंगाल में। और पलासी जो शहर है वो कौन से नदी के किनारे बसा हुआ? तो अगर ये पूछेगा तो आपको बताना भागीरथी नदी के किनारे। पलासी युद्ध लड़ा गया था सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था। बंगाल का वह नवाब जिसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर हस्तांतरित कर दिया था वो कौन था? तो मीर कासिम था। दो कैरेक्टर यहां पे आता, मीर कासिम और मीर जाफर। जो मीर जाफर था वो सिराजुद्दौला जो बंगाल का नवाब था उसका सेनापति था, लेकिन धोखा देके इसने सिराजुद्दौला को मरवा दिया अपने ही बेटे मीरन से। और सिराजुद्दौला सॉरी मीर कासिम जो है वो मीर जाफर का दामाद था। क्लियर हो गया ना। सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को स्थापित किया था, तो वो जो सबसे निर्णायक था वो बक्सर का। कई बार आपके दिमाग में आता sujeet sir पलासी का युद्ध क्यों नहीं होगा? पलासी का युद्ध इसलिए नहीं होगा कि पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा जा रहा है और अंतिम युद्ध बॉन्डीवास का युद्ध हो रहा है सत्रह सौ साठ में हो रहा है। तो अभी तो इसके ऑलरेडी जो है यहां पे बैठे हुए हैं दुश्मन फ्रांसीसी, तो फिर निर्णायक युद्ध कैसे होगा? लेकिन सत्रह सौ चौसठ के बाद क्लियर हो जाता, सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि के बाद अब धरती पे हिंदुस्तानियों को आजाद करने के लिए कोई ताकत नहीं पैदा लेगी। अब दो सौ सालों तक उसके पैरियों पैरों में ऐसे बेड़ियां बांधी जाएगी कि खुलना दुश्वार हो जाएगा, और फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में जाके बेड़ियां खुलेगी जो सत्रह सौ चौसठ में लगेगी बक्सर के युद्ध में, वो डायरेक्ट आगे चलकर सत्रह सौ सत्तावन में खुलेगी। चलिए आगे चलते हैं। बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? शाह आलम द्वितीय। याद रखिएगा शाह आलम द्वितीय। बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो मीर जाफर। ध्यान रखिएगा क्योंकि मीर कासिम तो इधर लड़ाई में चला ही आया था बक्सर के युद्ध में, तो बचा हुआ था मीर जाफर जो उसका ससुर था वो वहां पे था। कई बार क्वेश्चन पूछा गया, कभी गलती मत कीजिएगा। इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है बक्सर का युद्ध। ईस्ट इंडिया कंपनी की दीवानी प्रदान की गई थी शाह आलम द्वितीय ने। ईस्ट इंडिया कंपनी जो दीवानी प्रदान की गई थी शाह आलम द्वितीय ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में।
ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी प्रदान की गई थी, मुगल सम्राट के द्वारा किया गया था, ध्यान रखिएगा 1765 में। और यहां पे मुगल सम्राट है कौन? तो शाह आलम द्वितीय। सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी दिया 12 अगस्त 1765 को। नेक्स्ट, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद के उपदीवान नियुक्त किया था मोहम्मद रजा खां को। मुर्शिदाबाद का ध्यान रखिएगा, रजा खां को मुर्शिदाबाद या कहें तो बंगाल का तो मुर्शिदा खां, सॉरी रजा खां को। और 1765 में दीवानी प्रदान किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले जिस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए थे वो कौन था पर्वतीय जनजाति? तो खासी। याद रखिएगा, सबसे पहले खासी हुआ था, एकदम याद रखिएगा। 18वें शतक में भारत में लड़े गए, 18वें जो दशक है, शतक कह सकते हैं, 18वें शतक में, 18वीं सदी में भारत में लड़े गए युद्ध का सही जो है कलानुक्रम, पहले जो है अंबूर का युद्ध, उसके बाद प्लासी का युद्ध, उसके बाद बॉन्डीवाश, उसके बाद बक्सर का युद्ध, और फिर ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया था बॉन्डीवाश के युद्ध में 1760 में। क्लियर है? चलिए आइए, बक्सर के युद्ध में मीर कासिम के विरुद्ध जो है ईस्ट इंडिया कंपनी लड़ी थी। बॉन्डीवास में फ्रांसीसी के विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी लड़ी थी। चिलिया का युद्ध डलहौजी के विरुद्ध सिख जो है चिलिया वाला युद्ध हुआ था, डलहौजी के विरुद्ध सिख के साथ में हुआ था। खुर्दा का युद्ध निजाम के विरुद्ध जो है मराठे, खुर्दा का युद्ध। ध्यान रखिएगा, जलियांवाला बाग वो अलग है और यहां जो है वो चिलियांवाला बाग है। ध्यान रखिएगा, यहां डलहौजी के विरुद्ध में हुआ है, जबकि जलियांवाला बाग जो है 1919 में हुआ है। ठीक है ना। आइए नेक्स्ट जो है, भारत में अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किया था तो मराठा। अगर भारत में सबसे ज्यादा अंग्रेजों का विरोध किया गया था तो मराठा के द्वारा। क्षेत्रीय राज पंजाब और मैसूर, थोड़ा सा पंजाब मैसूर को देख लेते हैं। रंजीत सिंह राज्य में सम्मिलित था श्रीनगर। रंजीत सिंह संबंधित थे सुरचकिया मिसल से, ध्यान रखिएगा सुरचकिया मिसल से रंजीत सिंह जो है संबंधित थे। महाराजा रंजीत सिंह को राज्य की राजधानी जो थी वो कहां थी? लाहौर रखे थे। महाराजा रंजीत सिंह अपनी राजधानी जो रखे थे वो लाहौर रखे थे। रंजीत सिंह की सुप्रसिद्ध कोहिनूर, कोहिनूर हीरा जो प्राप्त किया गया था वो कहां से किया गया था? शाह शुजा से प्राप्त किया गया था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को निगाहों, सब धर्मों को एक निगाहों से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। यह कथन किसका था? महाराज रंजीत सिंह के कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। महाराज रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी थे खड़ग सिंह, रंजीत सिंह खड़ग सिंह। सिख राज्य का अंतिम राजा दिलीप सिंह थे। जो सिख के अंतिम राजा हुए वो कौन हुए थे? तो ध्यान रखिएगा दिलीप सिंह जो अंतिम राजा हुए थे। पंजाब के पूर्व महाराजा दिलीप सिंह के विषय में 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को उनका निधन पेरिस में हुआ था। नासिक में उनकी अंत्येष्टि हुई थी। उन्होंने कभी भी सिख धर्म को नहीं छोड़ा था, वह कभी भी रूस नहीं गए थे।
यह कथन है 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे में उनके निधन पर पेरिस में हुआ था। नेक्स्ट है, पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब का शासन करने के लिए तीन की परिषद का सदस्य थे sir Henry Lawrence, John Lawrence और चार्ल्स गैब्रियल मानसेल। नेक्स्ट है, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। आंग्ल मतलब अंग्रेज हुआ, मैसूर का अंग्रेज और मैसूर के बीच में युद्ध हुआ था, जिसका टाइमिंग था सत्रह सौ छियासठ से उनहत्तर के बीच में, जिसमें हैदर अली का विजय हुआ था। पहला में ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टोनोवा के युद्ध में हराया था, सर आयरकुट, जो कि पोर्टोनोवा के युद्ध में हराया था। टीपू सुल्तान अपनी राजधानी बनाई, श्रीरंगपट्टनम में अपनी राजधानी बनाई। वह भारतीय शासक जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति के दूसरा दूतावास जो है स्थापित किए थे, तो टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान ने ब्रिटिश सेना को सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में हराया था पोलीलूर में। टीपू सुल्तान सत्रह सौ अस्सी में पोलीलूर में ब्रिटिश सेना को हरा दिए थे। अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि की। टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में मारे गए सत्रह सौ निन्यानवे में। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हैदर अली विजित हुआ था। द्वितीय आंग्ल मैसूर और निर्णायक रहा, इसका कोई रिजल्ट निकला ही नहीं। नेक्स्ट है, वैसे ही जैसे द्वितीय कर्नाटक वार, उस वो भी और निर्णायक ही रहा था, याद कीजिए मैंने बताया अभी तुरंत। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, टीपू सुल्तान युद्ध में पराजित होता है और अपने भूभाग पर अंग्रेजों को दे दिया जाता है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, टीपू पराजित किया और युद्ध के मध्य बीच में ही इस दुनिया से चले गए। आइए, बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया जिसका नाम था सरघना में। सरघना में एक चर्च का निर्माण करवाया गया था। महाराजा रंजीत सिंह लाहौर के तोपों का निर्माण के लिए आधुनिक कलाई खाने का स्थापित किया, ढलाई खाने का स्थापित किया। आमेर के सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखा गणित के तत्वों को संस्कृत में अनुवाद करवाया और मैसूर में टीपू सुल्तान ने श्रृंगेरी मंदिर की देवी शारदा की मूर्ति का निर्माण करवाया। यह कथन है प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा था। अब जो हम लोग चलेंगे वो गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय में। अब थोड़ा सा ये कथन है, बस कथन ये छोड़िए, यहां से चलते हैं, स्टार्टिंग करते हैं। कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल था। उस समय वारेन हेस्टिंग था जिन्होंने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना करवाया था। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति वारेन हेस्टिंग के टाइम में थी, जिसको घेरे की नीति भी कहा जाता है।
जिसको रिंग फेस भी कहा जाता है। क्लियर हो रहा है ना? नेक्स्ट जो है, बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली यानी कि डुअल गवर्नमेंट को समाप्त किया था वारेन हेस्टिंग। लाया था किसने बताइए, लाया किसने था? आप जरा बताइएगा मुझे कमेंट करके, मैं आपके लिए छोड़ देता हूं। वह गवर्नर जिसने, जिस पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा भी चलाया गया था, यह वही है जिसका नाम है वारेन हेस्टिंग, जिसपे महाभियोग चलाया गया था। राम सिंह को मृत्यु देने के, सॉरी राम सिंह कहते हैं, हां यहां पे जो है मीर जाफर, ध्यान रखिएगा, मीर जाफर जो था उसके जो मीर जाफर, हाँ नहीं नहीं, हाँ मीर जाफर, मीर जाफर की जो पत्नी थी उसके बच्चे को संरक्षण देने के लिए कुछ पैसे इन्होंने ले लिया था वारेन हेस्टिंग ने। इसी को देख के राम सिंह ने इनके ऊपर केस चला दिया था और इसने एमपी के, एलिजा एम्पे के साथ नेतृत्व के करके इन्होंने क्या किया था, राम सिंह को फांसी की सजा दे दिया था। इसी के ऊपर जो है इनके ऊपर चला था महाभियोग, लेकिन बाद में बड़ी कर दिया गया था। ये सब तो अपने ही मिले हुए थे। चलिए, वह गवर्नर जनरल जिसने भारत में प्रसंदिविध सिविल सेवा का सृजन किया, जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जानी जाती, कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहां पे? गाजीपुर में, उत्तर प्रदेश में। 1802 में वशीन की संधि पर हस्ताक्षर हुआ था अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय, जिसने वशीन पे हस्ताक्षर किया था। लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार जो था लॉर्ड वेलेजली की सहायक, वो पेशवा बाजीराव द्वितीय था। सहायक संधि क्रियान्वित किया गया था लॉर्ड वेलेजली के काल में, लेकिन जो सबसे पहले हुआ था वो याद रखिएगा डुप्ले के टाइम में सबसे पहले किया गया था अवध के नवाब पे, जबकि सहायक संधि जो पहला, जो सबसे ज्यादा विस्तृत किया गया था लॉर्ड वेलेजली, उन्होंने जो किया था वो ध्यान रखिएगा। अब यहां, हाँ यार, माइंड से निकल गया अभी जस्ट, हाँ निजाम, हैदराबाद के निजाम के साथ डुप्ले ने किया था सबसे पहले। सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय देशी शासक था तो हैदराबाद का निजाम है ना, हैदराबाद का निजाम। हैदराबाद, मैसूर, अवध, सिंधिया में लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाले राजकार्यक्रम पहले हैदराबाद, फिर मैसूर, फिर अवध और फिर सिंधिया। आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक कौन था? तो अवध का नवाब। आइए, हैदराबाद के निजाम, इंदौर के होलकर, जोधपुर के राजपूत राज तथा मैसूर के शासक में सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, तो इंदौर के होलकर ने सहायक संधि को स्वीकार इनमें से नहीं किया था। भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए शासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया था? तो लॉर्ड वेलेजली ने। ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों में सहायक संधि करने का प्रमुख उद्देश्य था अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना। उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धराशायी हो रहे थे, तो तत्कालीन समय में वह ब्रिटिश गवर्नर जनरल भारत में ब्रिटिश पताका फहरा रही थी। तो लॉर्ड वेलेजली उस टाइम में जो है यहां लॉर्ड वेलेजली था। आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? तो लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम में आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ। हेक्टर मुनरो बक्सर युद्ध में था, लॉर्ड हेस्टिंग आंग्ल नेपाल युद्ध में था, लॉर्ड वेलेजली चतुर्थ आंग्ल मैसूर में था, लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध संबंधित है तो लॉर्ड हेस्टिंग से, ध्यान रखिएगा लॉर्ड हेस्टिंग से। सर थॉमस रो मद्रास के गवर्नर रहे 1820 से 1827 तक सर थॉमस रो मद्रास के गवर्नर रहे। तथाकथित कुशासन के आधार पर जिस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था वह कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिक था। गवर्नर जनरल जो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित है तो लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठगों के दमन से संबंधित है तो कैप्टन श्लीमैन। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सती प्रथा पर पाबंदी लगवाई गई थी तो लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम में लगवाई गई थी, ध्यान रखिएगा। और इसकी समापन अठारह सौ उनतीस में की गई थी राजा राम मोहन राय की मदद से, और 1830 तक जो है संपूर्ण हिंदुस्तान में ये जो है पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया था। बंगाल में दासों को निर्यात पर रोक लगाया गया था सत्रह सौ नवासी में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्यों में विलय हुआ था, कुप्रशासन के कारण ही विलय हुआ था। ब्रिटिश साम्राज्य के अवध में विलय हुआ अठारह सौ छप्पन में, अवध को मिला लिया गया था। अठारह सौ उनचास में पंजाब का विलय किया गया, अठारह सौ अड़तालीस में सतारा का विलय किया गया था, अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय किया गया था, अठारह सौ पचपन में करौली का। लेकिन सबसे पहले जो हड़प नीति किया गया था, ध्यान रखिएगा, वो किसको किया गया था? तो ध्यान रखिएगा सतारा को। ध्यान रखिएगा सतारा कहाँ है? तो महाराष्ट्र में। वह गवर्नर जनरल जिसने विलय की नीति को आयोजित का क्रियान्वित किया था, और वो कौन था? तो डलहौजी। भला डलहौजी को कौन भूल सकता है? भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान झांसी, संबलपुर, सतारा राज्यों के विलय का सही पहले सतारा हम पहले बता दें, उसके बाद संबलपुर, उसके बाद झांसी। अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुई थी लॉर्ड एलन बड़ो के समय में। अंग्रेजों के द्वारा सिंध में विजय स्थापित हुआ था लॉर्ड एलन बड़ो के समय में। सिंध पर ब्रिटिश का कब्जा किया अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में, सिंध पर ब्रिटिश का कब्जा किया। जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ उस समय अवध ब्रिटिश रेजिमेंट था जेम्स आउट्रम।
जेम्स आउट्रम। भारत में प्रथम रेलवे लाइन जिस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी वह था लॉर्ड डलहौजी। भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन था ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी वो डलहौजी के समय में। भारत में प्रथम रेलवे लाइन का निर्माण हुआ था बंबई से थाने के मध्य में। भारत में पहली रेलवे लाइन शुरू की गई थी अठारह सौ तिरपन में, ध्यान रखिएगा, बंबई से थाने तक। वह कंपनी जिसने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्राएं प्रारंभ किया था तो ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे। भारतीय ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम मुख्य अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ था तो डलहौजी के टाइम में अंतिम जो सबसे ज्यादा विस्तार हुआ था पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट 1845 से 1855 के दौरान किसके टाइम में हुआ था? पीडब्ल्यूडी जिसको कहते हैं, तो लॉर्ड डलहौजी के टाइम में। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लॉर्ड केनिंग के समय में, ध्यान रखिएगा, लाया गया था डलहौजी के टाइम में ही, लेकिन ये क्रियान्वयन जो हुआ था वो किसके टाइम में हुआ था? तो केनिंग के टाइम में। कभी गलती मत कीजिएगा। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया के घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर किसने सुनाया था? तो लॉर्ड केनिंग ने सुनाया था। भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड केनिंग था। अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया गया था अठारह सौ अंठावन की सामग्री की घोषणा के बाद। महारानी विक्टोरिया को भारत का सामग्री नियुक्त किया गया था अठारह सौ अंठावन ईस्वी में। वह गवर्नर जनरल जिसने भारत में दास प्रथा को पूरी तरीके से क्या कर दिया? समाप्त कर दिया। हेलो ब्रो, एलन ब्रो, याद रख लीजिएगा, इसने पूरी तरीके से क्या किया? दास प्रथा को समाप्त कर दिया। लॉर्ड कॉर्नवालिस अस्थायी बंदोबस्त, लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि, लॉर्ड डलहौजी व्यापकता का सिद्धांत, लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जो भारत के गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे, और ये भारत के प्रथम वायसराय भी बनते हैं। लॉर्ड हेस्टिंग तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, लॉर्ड विलियम बेंटिक अठारह सौ उनतीस के सत्रहवां रेगुलेशन जिससे कि दास प्रथा को समाप्त किया जा सके। अस्थायी बंदोबस्त का प्रारंभ किया गया लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासन काल में सत्रह सौ तिरानवे में। पेशवाई को समाप्त किया गया था अठारह सौ अठारह ईस्वी में। आइए थोड़ा बड़ा कर दो। हाँ, अब सर जॉन सॉल निष्क्रियता के लिए, लॉर्ड एलनबरो सिंध का विलय, लॉर्ड डलहौजी अवध का विलय, लॉर्ड वेलेजली चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सुमेलित, लॉर्ड डलहौजी अवध का विलीनीकरण, लॉर्ड डफरिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, डफली वाले डफली बजा के अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना, Lord William Bentinck charter act अठारह सौ तैंतीस में पारित करवाए, लॉर्ड लिटन द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध का प्रारंभ करवाए। वह गवर्नर जनरल जो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता के नीति के साथ जुड़ा है वो है जॉन लॉरेंस। भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना हुई लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई। वह वायसराय जिसकी हत्या अंडमान निकोबार के द्वीप समूह में कर दिया गया था वो लॉर्ड मेयो था। अफगानिस्तान के प्रति एक जोश भरी अग्रनीति का अनुसरण करने वाला गवर्नर जनरल था वो था लिटन। और यही ध्यान रखिएगा, मेयो के टाइम में ही सबसे पहले जनगणना शुरुआत भी हुई थी। नेक्स्ट है भारत का वायसराय जो सबसे दीर्घकाल तक रहा था, तो याद रखिएगा लॉर्ड लिनलिथगो और लॉर्ड कर्जन द्वितीय सर्वाधिक, कर्जन द्वितीय था, पहला लिनलिथगो। क्लियर हो गया। भारत का स्थानीय स्वायत्त संस्था अठारह सौ बिरासी में सशक्त की गई थी लॉर्ड रिपन के द्वारा। इल्बर्ट बिल विवाद का संबंध था यूरोप के लोगों के मामलों की सुनवाई करने के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यता को हटाए जाने के लिए। महिलाओं तथा बच्चों की कार्य अवधि घंटों तक सीमित करना था, स्थानीय शासन की आवश्यकता को नियम बनाना था और प्रथम फैक्ट्री अधिनियम भी जो है ये लॉर्ड रिपन के टाइम में लाया गया था, जिसमें कुछ नियम लगाए गए थे। सात वर्ष से कम बच्चे फैक्ट्री जाएंगे नहीं और सात वर्ष से लेके बारह वर्ष के बच्चे जो होंगे, सात से बारह वर्ष के बच्चे नौ घंटे से ज्यादा काम करेंगे नहीं। और साथ साथ एक चीज ये भी रखा गया था कि इन बच्चों को जो है बड़े-बड़े फैक्ट्रियों में नहीं बल्कि इनको नील, चाय और कॉफी इन सब के फैक्ट्रियों में काम करने के लिए दिया जाएगा, बाकी दूसरे फैक्ट्रियों में नहीं। भारत में स्थायी स्वायत्त शासन का जनक माना जाता लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता। क्लाइव बंगाल में दोहरा शासन लगाए। बेंटिक अंग्रेजी शिक्षा लाए। मेटकॉफ प्रेस पर प्रतिबंध हटाया। लॉर्ड विलियम बेंटिक सती प्रथा का निषेध किया। रिपन स्वायत्त शासन। कर्जन बंगाल का विभाजन उन्नीस सौ पांच में करवाया। आइए नेक्स्ट है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण स्थापना की गई लॉर्ड कर्जन के काल में। प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट पारित किया गया लॉर्ड कर्जन के काल में। और भला लॉर्ड कर्जन को भूल सकते हैं क्या उन्नीस सौ पांच में बंगाल विभाजन, ये भला भूलने वाली बात है जिसने दो भाग में हिंदुस्तान को बांट दिया। भारत, भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से की थी, गोपाल कृष्ण गोखले औरंगजेब से की थी। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान Lord Curzon, Lord Chelmsford, Lord Hardinge, Lord Irwin viceroy का सही काल कालानुक्रम पहले लॉर्ड कर्जन, फिर हार्डिंग, फिर चेम्सफोर्ड और फिर इरविन।
फूट डालो राज करो की नीति अपनाई गई थी। लॉर्ड कर्जन के द्वारा जो है फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई गई थी। नेक्स्ट है वह गवर्नर जनरल जिसने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की स्थापना मुसलमानों को जीतने और उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल किया था, तो लॉर्ड मिंटो। ध्यान रखिएगा, लॉर्ड मिंटो। भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय जो था वो कौन था? यहूदी, जो पढ़ने वाला, रीडिंग करने वाला। तो याद रखिएगा रीडिंग, कई बार क्वेश्चन पूछता है Pitt's India act Warren Hasting के टाइम में, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स डलहौजी के टाइम में, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लिटन के टाइम में, इल्बर्ट बिल रिपन के टाइम में, ठगी का दमन विलियम बेंटिक के टाइम में, रिंग फेंस की नीति वारेन हेस्टिंग के टाइम में लाया गया था। ब्रिटिश भारत की राजधानी का कोलकाता से दिल्ली हस्तांतरित क्रियान्वित हुआ था। लॉर्ड हार्डिंग के काल में ही यहां पे राजधानी जो है कोलकाता से दिल्ली कर दिया गया था। चूक का सिद्धांत जिसको हड़प नीति कहते हैं डलहौजी के टाइम में, बंगाल विभाजन कर्जन के टाइम में, बंगाल का दोहरा शासन क्लाइव के टाइम में, सामाजिक सुधार बेंटिक के टाइम में किया गया था, सती प्रथा को समाप्त किया गया था। बंगाल में Fort William presidency Charles Cornwallis regulating दूसरा अल पहला मिक्सिंग, ये सब है। थोड़ा सा बस ध्यान रखने का, आप भी इसको पढ़ सकते हैं, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। और फाइनली लास्ट जो है ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव, तो इसको हम लोग जो है छोड़ ज्यादा बड़ा नहीं करते हैं क्योंकि ज्यादा बड़ा होगा तो हो सकता है कि आपको जो है पढ़ने में दिक्कत हो सकती है, लेकिन, अ, कोशिश करते हैं कि इसको खत्म ही कर देते हैं ताकि आपका पूरा क्लियर रहे। आइए, भारत में उपनिवेश शासन काल में होम चार्जेस भारत में संपत्ति दोहरा का महत्वपूर्ण अंग थे। वह निधियां जो होम चार्जेस का संगठन थी। लंदन में इंडिया ऑफिस के भरण पोषण के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली निधि भारत में कार्यरत अंग्रेज कर्मचारियों के वेतन पेंशन के प्रयोग में लाई जाने वाली निधि थी। नेक्स्ट जो है शब्द इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग किया गया भारत में ब्रिटिश आयात पर दी गई विशेष रियायतों के लिए इंपीरियल प्रेफरेंस पे यूज किया गया था। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योग का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ था, इसका कारण था भारी उद्योग का अभाव था, इसीलिए इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम में। इस्तिमरारी या फिर अस्थायी बंदोबस्त या फिर मालगुजारी, ये सब इक्वल ही है। अस्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासन में, देखिए दोनों इक्वल है। अस्थायी बंदोबस्त किया गया था, वो जमींदार इसके क्या होते थे, मालिक होते थे जमीन के, अस्थायी में जमींदार होते थे, रैयतवाड़ी में किसान होते, महाल में, महालवाड़ी में जो होते थे वो महाल होते थे, मुखिया होते थे या नंबरदार होते। कॉर्नवालिस ने अस्थायी बंदोबस्त लागू किया सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। चीर अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे के अंतर्गत जमींदारों की अपेक्षा की गई थी कि वे खेतिहरों को पट्टा जारी करेंगे।
अनेक जमींदार पट्टा जारी नहीं किया और इस कारण से जमींदारों के ऊपर कोई सरकारी नियंत्रण इस समय नहीं था। बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण था जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार दिया गया था। फिर इन द ब्लैंक्स में बंगाल और बिहार के भूमि पर किराएदारों के अधिकार को बंगाली किराएदारी अधिनियम 1885 लागू किया गया था। सर थॉमस मुनरो जिस भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है वह कौन है? तो रैयतवारी है। अंग्रेज ने रैयतवारी बंदोबस्त लागू किया था। मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसी में जो है रैयतवारी लागू किया गया था, जो थॉमस मुनरो के द्वारा इसको शुरुआत किया गया था। अंग्रेजों ने रैयतवारी व्यवस्था सर्वप्रथम आरंभ किया था मद्रास प्रेसिडेंसी में। ब्रिटिश व्यवस्था में रैयतवारी भू राजस्व संग्रह जो है वो प्रचलित थी, वो दक्षिण, दक्षिण में थी और दक्षिण में आपको बता ही दिया हूं कि ये मद्रास में थी। रैयतवारी बंदोबस्त के संदर्भ में सही कथन, किसानों के द्वारा लगान सीधे सरकार को दिया जाता था रैयत में, और सरकार रैयत को पट्टे देती थी और कर लगान, भूमि सर्वेक्षण आदि मूल्यांकन निर्धारण किया जाता था। आइए नेक्स्ट है, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना अठारह सौ उनचालीस में की गई थी। दादा भाई नौरोजी के द्वारा प्रतिपादित अपवाह सिद्धांत यानी कि ड्रेन थ्योरी वह परिभाषा है। भारत में राष्ट्रीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पादन ब्रिटिश के निर्यात कर दिया जाता था और इसके लिए भारत का कोई भी वास्तविक प्रतिफल नहीं मिलता था। अंग्रेजों के शासन काल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था दादा भाई नौरोजी ने। निष्कास सॉरी निकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था दादा भाई नौरोजी ने। भारत में उपनिवेशवाद का आर्थिक आलोचक थे दादा भाई नौरोजी, जी सुब्रमण्यम अय्यर और आरसी दत्त, इन तीनों ने मिलकर किया था आलोचना। Bal Gangadhar Tilak, R C Dutt, M G Ranade, sir Syed Ahmad Khan से दादा भाई नौरोजी के उत्सारण सिद्धांत यानी ड्रेन थ्योरी का विश्वास नहीं करता था। सर सैयद अहमद खां विश्वास नहीं करता था। Poverty of un British rule in India नामक पुस्तक दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखा गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। दादा भाई नौरोजी को भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सर्वाधिक प्रभावित देन थी। इन्होंने इस बात का अभिव्यक्त किया था कि ब्रिटेन भारत का आर्थिक शोषण कर रहा है। भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है, यह विचार किसका था? कार्ल मार्क्स का था कि ये जो है नीति सबसे घिनौनी है। दोस्तों नेक्स्ट क्लास जब हम लोग पढ़ेंगे तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए इसको ज्यादा ना बड़ा रखें, छोटा रखें, बढ़िया रहेगा। अपने मोबाइल में सेव रखिएगा या फिर कंटिन्यू सुनिएगा, ये आपकी लाइफ को बेस्ट कर देगा। 25 में गारंटी के साथ बोलता हूं, 22 प्लस में आपका सही हो जाएगा। लेकिन इसको जितना ज्यादा बार सुनिएगा उतना बार, और अगर हो सके तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, नमस्कार।